ये question क्या कर रहा है कि the zeros of the polynomial px ब्राबर 3x square minus 1r तो इस polynomial का हमको क्या निकालना है zeros निकालना है जब तुम factorization of polynomial पढ़ लोगे जो next chapter है तो ये इस तरह का question तुम्हारे लिए एकदम आसान हो जाएगा हमको zeros of polynomial निकालना है तो zeros of polynomial का मतलब क्या है x का ऐसा value जिसके चलते ये polynomial 0 हो रहा हो तो हम इसको 0 से equate कर देंगे 3x square minus 1 को 0 से equate कर देंगे और x का value निकाल लेंगे तो यहाँ से हम कहें कि 3x square बराबर क्या होगा तो 1 होगा तो x square बराबर क्या होगा 1 by 3 तो अब ज़रा सोचो कि x square बराबर 1 by 3 हो गया तो इसके बाद बनाने का दो तरीका है method 1 है कि आप square को उदर बेजो तो कभी भी square जब उदर जाता है तो under root बनता है और बाहर में plus minus आता है यहनिकि x बराबर plus minus 1 by root अंडर 3 हो जाएगा actually root अंडर पूरा पे चड़ेगा लेकिन 1 का root तो 1 ही हो जाएगा है ना और 3 का root रहेगा तो 1 value हो गया 1 by root 3 और 1 value हो गया minus 1 by root 3 ठीक है method 2 क्या है यहां के बाद बनाने का वो देखो method 2 है यहां के बाद कि 1 by 3 को उधर कीच दो तो 1 by 3 को जब उधर कीच होगे तो x square minus 1 by 3 बराबर 0 होगा तो यहां से हम लोग लिख सकते हैं x square 1 by 3 को 1 by root 3 और इसका square तो actual में यह बन जाएगा formula a square minus b square का अब a square minus b square हो जाएगा तुमारा a plus b और a minus b तो a के जगा पे तुमारा x और b के जगा पे 1 by root 3 तो a plus b और a minus b होगा is equal to 0 अब यह 0 होगा तो भी 0 यह होगा 0 तो भी 0 तो अगर इसको 0 लिखोगे आप तो x plus 1 by root 3 बराबर 0 यहां से आएगा x का एक value आपका minus 1 by root 3 तो कि इधर आएगा इसको 0 करोगे तो x का value आप साब देख रहे हो कि 1 by root 3 इधर आएगा तो यह plus में 1 by root 3 अब एक value आया minus 1 by root 3 और एक आया value 1 by root 3 तो यह option number d जो है आपका correct होगा समझ गे बात print कर लिजे और कोई doubt है इस exercise में तो बोलिए अब देखो यह तुभारा question number 26 भी एक doubt है उसको भी complete करते है the zeros of the polynomial px प्रावर 2x square plus 7x minus 4r इस polynomial का zeros बताना है यह दोनो इसका zeros होगा कि यह दोनो इसका zeros होगा कि यह दोनो zeros होगा यह दोनो zeros होगा इसका पिछला question भी जो अभी हम लोग करके आ रहे हैं अगर हमको zeros निकालने नहीं आता है quadratic polynomial का तो option से भी हम निकाल सकते हैं जैसे अभी हमको option दे दिया है चार्थो अगर हमको option नहीं दिया रहता चार्थो तो बनाने का एक अही विदी होता है लेकिन अभी अगर हमको option दे दिया है तो हम एक दिमाग यह लगाएंगे कि भाईया अगर zeros होगा तो यह जो x का value है 4x का value minus 1 by 2 इसको यहाँ put up करने से answer का आएगा यहाँ पे अगर zeros होगा जो भी x का value 0 होता है उसको हम लोग polynomial में डालते हैं उस x के value को तो वो polynomial को 0 बना देता है कि नहीं बना देता है तो अगर x का value डालने से 0 answer आ रहा है तब हम उसको zeros बोलेंगे और नहीं तो नहीं बोलेंगे समझ में आ रहा है बार तो सबसे पहले हम 4 डालके देखते हैं कि P4 का value क्या आ रहा है तो P4 डालेंगे तो ये 2 into अब 4 डालेंगे तो 4 का square होगा plus 7 into 4 minus 4 तो यहां से बिल्कुल नहीं दिख रहा है क्योंकि ये भी एक बहुत बड़ा संक्या हो जाएगा चर्चों के 16 दुना बद 32 और ये सच्चों के 28 ये इतने बड़ा हो गया कि minus को manage नहीं कर सकता है तो positive number देगा मतलब ये zeros नहीं होगा तो अगर ये zeros नहीं होगा तो ये होगा ये भी नहीं होगा क्योंकि इसमें भी एक option 4 है और आप जानते हो कि quadratic polynomial का 2 ही 0 आएगा तो 2 0 में से अगर 1 0 नहीं हुआ तो अगला को check करने का जरूरत ही नहीं है अब एक मतलब ये बात हुआ कि अब 4 नहीं हुआ तो minus 4 तो हो सकता है देखते है तो ये बात तो तैह है सुनो एक काम कम करो actual में उस दोनों option में तुमारा minus 4 और minus 4 चमक रहा है चमक रहा है न इसमें 4 चमक रहा था उसमें minus 4 minus 4 चमक रहा था तो ये तो पक्की बात हो गया कि minus 4 तो पक्का satisfied करेगा ही करेगा क्योंकि 4 option में से एक option तो सही होगा ना भाई तो 4 पक्का satisfied करेगा इसकी guarantee है आप डाल के देख लो 0 आ जाएगा किस बेसिस पर कर रहा है तो कि 4 option में से एक option सही होता है 4 option में से एक option सही होता है और अगर 4 satisfied नहीं किया तो इन दोनों option में minus 4 minus 4 मौझूद है तो minus 4 तो satisfied करेगा ही करेगा अब option चेक कर लिजे कि 1 by 2 satisfied कर रहा है कि नहीं 1 by 2 नहीं करेगा तो minus 1 by 2 वाला option हो जाएगा उसको check करने की जवरत नहीं होगी किवल 1 को check करेंगे यह है option rejection method option को reject करते जाएगे 4 option में से एक अई सही होता है यह सही नहीं हुआ यह सही नहीं हुआ तो इन दोनों में से कोई सही होगा तो x का value अब हम लोग 1 by 2 इसमें डालके देखेंगे कि p of 1 by 2 का value क्या आ रहा है तो p of 1 by 2 का value निकालने के लिए हम यहाँ पे value जब plug-in करेंगे तो यह हमारा value हो जाएगा p of 1 by 2 का 2 into 1 by 2 का square plus 7 into 1 by 2 और minus 4 तो यह हो गया 2 और गुने यह हो गया उपर में 1 एक कम 1 और नीचे में 2 दूना 4 तो कि पूरे का square है फिर plus 7 by 2 और minus 4 तो यह कट जाएगा 2 से अब यह हो गया 1 by 2 और यह हो गया 7 by 2 तो इसी का केवल LCM लो यह रहने दो minus 4 को तो 2 2 का LCM 2 है तो 2 से भाग देगे मतलब LCM जब सेम रहता है दोनों को तो simple उपर जोड देते हैं तो एक और साथ जोड दो तो साथ और एक आठ तो आठ बटे चार और minus का चार चौरी दो था नीचे दो चोग के आठ तो 4 minus 4, 0 हो गया ना मतलब option number C correct है क्या ये बात समझ में आया अगला जो topic हम लोग का chapter है RS अगरवाल में तुमारा factorization of polynomial उसमें हम लोग option नहीं भी दिया रहेगा तो भी इसका zeros निकालेंगे middle term splitting से या फिर completing square method से या स्रीदरा चार error से किसी न किसी एक से निकालेंगे तो चले प्रिंट कर लिजे इसको तीनों में थाट हम लोग आप अगलें क्लास में देखेंगे झालेज़ को खिसrition बाउनेगे की जये हो प्रभी या जा इह पुब या या मंद से